नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे काढ़े को बनाने की विधि के बारे में बताऊंगा जो आपके शरीर की 99% हार्ट ब्लॉकेज को भी 0% बना देगा और आपके शरीर की Immune Power को भी बहुत अधिक बढ़ा देगा, जिससे कि कोई भी रोग, कोई भी बीमारी आपके शरीर को छू नहीं पाएगी और आपका शरीर बिल्कुल निरोगी बना रहेगा, बिल्कुल स्वस्थ बना रहेगा, सभी बीमारियों से मुक्त। दोस्तों, क्या आपकी धमनियों में खून के थक्के जमे हुए हैं या इनमें प्लाक जमा हुआ है, या आपका ब्लड प्रेशर बढ़ा हुआ रहता है, या बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ रहता है, या किन्हीं कारणवश आपको डॉक्टर ने एंजियोप्लास्टी के लिए बोल दिया है, या और कैसी भी गंभीर बीमारी हो, तो आपको एक बार इस काढ़े को जरूर अपनाना चाहिए। इस काढ़े से खून में बढ़ा हुआ कोलेस्ट्रॉल कम हो जाएगा, खून के थक्के साफ हो जाएंगे, ब्लड प्रेशर सही हो जाएगा और आपको जीवन में कभी भी एंजियोप्लास्टी की जरूरत नहीं पड़ेगी। और दोस्तों, यदि आपको अल्सर की समस्या है, उसमें भी ये नुस्खा बहुत अधिक तेजी से काम करेगा और आप इस नुस्खे को, इस काढ़े को आप अपने घर पर बना सकते हैं, जिससे आपको इसके किसी साइड इफेक्ट की भी चिंता की जरूरत नहीं होगी। तो आइए दोस्तों, जानते हैं कि इस नुस्खे के लिए आपको सामग्री क्या-क्या लेनी है। दोस्तों, इसकी जो सबसे पहली सामग्री है वो है अदरक। दोस्तों, अदरक यह खून को पतला करता है, यह दर्द को प्राकृतिक तरीके से 90% तक कम कर देता है। दूसरी जो इसमें सामग्री है वो है लहसुन। दोस्तों, लहसुन में मौजूद एलिसिन तत्व कोलेस्ट्रॉल व बीपी को कम करता है, वह यह हमारे शरीर की सभी हार्ट ब्लॉकेज को खोलती है। तीसरी जो इसमें चीज है वो है नींबू यानी लेमन जूसी। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन सी व पोटासियम खून को साफ करते हैं। ये हमारे शरीर की rog pratirodhak shamta को बहुत अधिक बढ़ाते हैं, Immune Power को जबरदस्त बढ़ा देते हैं, जिससे कि हमें किसी भी रोग के लगने का डर नहीं रहता। चौथी जो इसमें सामग्री है वो है apple cider vinegar. दोस्तों, इसमें 90 प्रकार के तत्व होते हैं जो शरीर की सारी ब्लॉक नसों को खोल देते हैं। ना सिर्फ हार्ट की बल्कि पूरे शरीर की सभी ब्लॉक नसों को खोल देता है। यदि आप apple cider vinegar का सेवन करते हैं, ये पेट को साफ करता है, वह थकान को मिटाता है। इसके अलावा जो इसमें सामग्री है वह है शहद। दोस्तों, शहद के बारे में तो आप सभी जानते होंगे और कभी ना कभी आपने इसके मीठे गुण का सेवन भी किया होगा। लेकिन दोस्तों, शहद सिर्फ खाने में स्वादिष्ट ही नहीं होता, बल्कि यह हमारे शरीर को बहुत तरह की बीमारियों से बचाता भी है। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं कि आपको इस काढ़े को बनाना कैसे है। दोस्तों, आपको जैसे कि आप देख रहे होंगे, हमने इसमें लिए हैं 2 चम्मच नींबू का रस, 2 चम्मच अदरक का रस, 2 चम्मच लहसुन का रस और 2 चम्मच apple cider vinegar. दोस्तों, आप इनका एक एक कप भी ले सकते हैं, वो आपकी अकॉर्डिंग है, आपकी जरूरत के अनुसार है। आप जितना इस नुस्खे को बनाना चाहें उतना बना सकते हैं, क्योंकि एक बार बनाकर आप इसको पंद्रह दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। अब आपने इन आठ चम्मच को आग पर पकने के लिए रख देना है और आपको इसको तब तक उबालना है जब तक ये आठ चम्मच आपने लिए थे और छह चम्मच ना रह जाएं। और यदि आपने एक एक कप लिया था तो आपको तब तक उबालना है जब तक आपने चार कप लिए थे, तीन कप ना रह जाए। और जब ये मेरे छह चम्मच रह गए तब आपको इसको आग से उतारना है और इसमें छह चम्मच ये बचे हैं, छह ही चम्मच शहद के मिलाने हैं। और आपको यदि आपने एक कप लिया था आपके तीन कप बचेंगे, आपको तीन ही कप इसमें शहद के मिलाने हैं। तो दोस्तों आपका नुस्खा तैयार है। अब जानते हैं इसके सेवन की विधि। रोज इस दवा के तीन चम्मच सुबह खाली पेट एक गिलास पानी में घोलकर आपको लेने हैं। और यदि दोस्तों आप ऐसा करेंगे तो आप देखेंगे कि आपके शरीर की सभी ब्लॉक नसें खुल जाएंगी। आपको जिंदगी में कभी हार्ट अटैक नहीं आएगा। आपका हार्ट लोहे की तरह मजबूत बन जाएगा, जिससे कि आपको कभी भी दिल से जुड़ा कोई भी रोग नहीं होगा। आपका कोलेस्ट्रॉल बिल्कुल सही हो जाएगा, आपका ब्लड प्रेशर बिल्कुल सही हो जाएगा, आपके शरीर की Immune Power बहुत अधिक बढ़ जाएगी। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और इस सभी ब्लॉकेज को खोल दें। और यदि आपका कोई रिलेटिव, जानकार कोई भी इस तरह की किसी भी समस्या से पीड़ित है तो उसको भी इस वीडियो को अभी शेयर कर दें, ताकि वो भी वीडियो को देखें और अपने लिए नुस्खे को बनाएं और फायदा उठाएं। तो दोस्तों यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए, क्योंकि आप शेयर करेंगे इससे बहुत मेरे भाइयों का भला होगा। और अगर आप इस वीडियो को लाइक करेंगे, अगर आपको पसंद आए तो इससे हमें प्रोत्साहन मिलेगा। धन्यवाद दोस्तों।